वेल, दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीरियल Anupamaa को लेकर। जी हाँ, Anupamaa सीरियल में काफ़ी ज़्यादा टर्न एंड ट्विस्ट देखने को मिल रहे हैं। आप लोग भी काफ़ी आनंद ले रहे होंगे Anupamaa सीरियल देखकर। जी हाँ, और अभी जो धमाका होने वाला है ना Anupamaa और अनुज के बीच, वो देखकर तो सबके मानो होश ही उड़ गए हैं, क्योंकि बहुत दिनों से सब सारे फैंस जो है वो इंतज़ार कर रहे थे कि कब Anupamaa और अनुज एक साथ आए, इनकी जोड़ी को फिर से दर्शक एक साथ देखना चाह रहे थे। लेकिन श्रुति जो है वो बीच में आ जा रही थी। श्रुति जो है वो अनुज के पीछे पड़ी हुई है, कब शादी कर लो, कब शादी कर लो, कब शादी कर लो। लेकिन अनुज जो है वो श्रुति को उतना भाव तो देता नहीं है। अनुज आज भी Anupamaa से प्यार करता है और यही वजह है कि Anupamaa के पीछे पीछे अनुज पहुंच गया है भारत। जी हाँ, डिम्पी और टीटू की शादी में। तो आइए जानते हैं आखिर क्या है माजरा। आप सबकी जानकारी के लिए बता दें कि उधर संगीत सेरेमनी चल रही है और इसमें ब्लू ड्रेस हर कोई पहना हुआ है। एक तरह से देखा जाए तो ग्रीन भी कहा जा सकता है। तो इस तरह से मेहंदी, मेहंदी की रस्में चल रही है। मेहंदी संगीत से भी होता है और इसमें क्या बन ठन कर आती है Anupamaa. वैसे Anupamaa अपने भाई भावेश के घर रह रही है और वहाँ पे उसकी दोस्त मिल जाती है देविका। देविका उसकी काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट कर रही है। सपोर्ट इस बात का कर रही है कि टीटू कैसा लड़का है, वो पीछे क्या कर चुका है, उसके बारे में जानकारी जुटाती है Anupamaa अपनी दोस्त की मदद लेके। लेकिन आप सबकी जानकारी के लिए बता दें कि जब Anupamaa जाती है अपने भाई भावेश के घर तो रात में उसे अननोन नंबर से कॉल आता है और जब Anupamaa कॉल रिसीव करती है तो वो टीटू के बारे में जानकारी देने की बात करता है। सामने से जो भी बात कर रहा होता है एक लेडीज की आवाज़ होती है। अब वो लेडीज कौन है, टीटू की माँ है या फिर टीटू की गर्लफ्रेंड है या कौन है, किसी को नहीं पता है। आप सब लोगों को क्या लगता है कौन हो सकती है? एक कमेंट कर अपनी ज-, राय जरूर दीजिए। और हाँ, इसके बाद वो कहती है कि मुझे आपसे मिलनी है, आप जल्दी मिलने आओ, मैं लोकेशन भेजती हूँ। Anupamaa थोड़ी सोच में पड़ जाती है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि Vanraj और ये लेडीज दोनों ही मिलकर टीटू को फंसाने की कोशिश कर रहे होंगे। वैसे तो Vanraj को बिल्कुल भी पसंद नहीं है टीटू। अब Anupamaa जो है अपनी दोस्त के साथ मिलकर इस लेडीज का पता लगाने जाती है, इस लेडीज से, इस औरत से मिलने जाती है।
और वो मिलने के लिए बुलाए भी ऐसी सुनसान जगह पे है कि क्या बताया जाए। वहाँ पे इतनी डरावनी रात के अंधेरे में जाते हैं ये लोग और सुनसान रास्ता होता है जहाँ पर अनुपमा भी डर जाती है और उसकी दोस्त देविका भी डर जाती है। लेकिन देविका कहती है, तुम टेंशन मत लो, मैंने पूरा बंदोबस्त करके मैं आई हूँ, कुछ नहीं होगा, हम लोग दरवाज़ा खोल के बाहर नहीं जाएंगे, गाड़ी में बैठे रहेंगे। ये लोग जाते हैं, इंतज़ार करते हैं, इंतज़ार करते करते टाइम बीतते जाता है, बीतते जाता है, लेकिन वहाँ पर किसी की खबर नहीं होती है। अचानक से एक आदमी आता है, पागलों जैसा होता है और आकर इनके दरवा-, गाड़ी के दरवाजे पर मारने लगता है, खोलने के लिए बोलता है और ये लोग एकदम से डर जाते हैं। फिर वहाँ से इस तरह से भागते हैं ये लोग। उसके बाद अनुपमा जो है वो कॉल करती है लेडीज को, लेकिन वो औरत का जो फ़ोन नंबर है वो बंद आ रहा है। उसके बाद उसकी दोस्त कहती है कि चलो कल मिल लेंगे हम लोग, आज नहीं हो तो क्या हो गया। फिर ये लोग घर चले जाते हैं। घर जाने के बाद रात को सो जाते हैं और सुबह में इन लोगों को आना होता है मेहंदी की रस्म में। तो मेहंदी में अनुपमा की जो दोस्त है वो कहती है कि मैं तुमको तैयार करूंगी, तुम आना कानी मत करना, एकदम मस्त तैयार करूंगी मैं। और सच में जिस तरह से उसने बोला है ठीक उसी तरह से तैयार किया है। क्या अनुपमा लग रही है, ऐसे लग रहा है कि बिजली गिराने वाली है। जी हाँ, तैयार होकर ये दोनों ही पहुंच जाते हैं शाह हाउस में। वहां पर जाकर देविका जो है वो बा के गले लग जाती है, पीछे से पकड़ लेती है और चिल्लाने लगती है। बा बहुत ज़्यादा गुस्से में हो जाती है, Vanraj भी बहुत ज़्यादा गुस्से में हो जाता है कि किससे पूछ कर आई है, क्यों आई, पनौती है, ऐसा है वैसा है। अनुपमा को भी कोसता है। अनुपमा बोलती है कि ज़रा जबान संभाल कर बात कीजिए, ये मेरी दोस्त है और अगर हम लोग पनौती होते तो यहाँ पे जितने भी सारे लोग हैं वो हंसते नहीं, रोने लगते। तो इस तरह से ये सारी बातें होती है। वैसे आप सब लोगों को ये भी लग रहा होगा कि अनुपमा की जो दोस्त है देविका, वो Vanraj को लाइन मार रही होती है, यानी मस्ती मजाक चल रहा होता है। देविका कहती है कि अगर आप लोगों को मेरा आना पसंद नहीं है तो ठीक है, मैं जाती हूँ। इतना कहकर वो जाने लगती है, लेकिन बा जो है वो तो ठीक खुश हो जाती है, चलो ठीक है जाओ तुम, तुमको काम धाम होगा चले जाओ। लेकिन हंसमुख जो है अनुपमा के बापूजी, वो उन्हें रोक लेते हैं, किंजल भी रोक लेती है और डिम्पी भी रोक लेती है। इसके बाद ये रुक जाती है। तो खूब मस्ती मजाक होता है, मेहंदी वेहंदी लगती है वहाँ पे और इस तरह से मेहंदी की रस्में पूरी की जा रही है। वैसे आप सब लोगों को क्या लगता है, क्या है टीटू का अतीत, क्या डिम्पी की लाइफ पे इसका बुरा असर पड़ने वाला है? एक कमेंट कर अपनी राय जरूर दीजिए।